नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel BAJRANG EDUCATION। देश के किसी भी राज्य में Teacher की Vacancy आती है या फिर टेट, सी टेट, b.ed से जुड़ी न्यूज़ होती है, हम आपके लिए सबसे पहले वीडियो लेकर आते हैं। तो आप अगर पहली बार चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। आपका अपना चैनल है जहाँ पे आपको एजुकेशन से जुड़ी सारी जानकारियाँ सबसे पहले मिलती है। दोस्तों, b.ed और सी टेट पास एवं डीएलएड वाले अभ्यर्थियों के लिए बेहद बड़ी खुशखबरी आ रही है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने b.ed, बीएसटीसी या डीएलएड किया हुआ है तो आपके लिए चार नई शिक्षक भर्तियां आ चुकी है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कौन-कौन से राज्य में नई भर्तियां आई हैं और कैसे आप आवेदन कर सकते हैं। तकरीबन एक लाख से ज़्यादा पदों पर ये भर्तियां हैं, तो आपको क्या करना होगा पूरी जानकारी, पूरी डिटेल आपको देंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले दोस्तों, शिक्षक भर्ती में नया नियम लागू करके b.ed, बीएसटीसी, डीएलएड और सी टेट पास अभ्यर्थियों को मौका दिया गया है। जी हाँ, अगर आपका सी टेट या फिर राज्य टेट पास है तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकेंगे। पहली जो भर्ती है उसकी बात करें, उसके बाद में अन्य भर्तियों पर आपको बताएंगे। दोस्तों, मदरसों में पढ़ाने के लिए टेट और b.ed वाले अभ्यर्थियों को भी मिलेगा मौका। तीस हज़ार पदों पे होगी भर्ती। मदरसों के अंदर तीस हज़ार पदों पे भर्ती होने वाली है केंद्र सरकार की तरफ से। इसमें पहली बार b.ed और सी टेट पास अभ्यर्थियों को मौका दिया जा रहा है। आपका सी टेट या फिर अगर राज्य टेट पास है तो आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। आवेदन शुरू हो रहे हैं, तो पूरी जानकारी क्या है चलिए वो जान लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों, सरकार की तरफ से मदरसा शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए उत्तीर्ण होने की योग्यता को अनिवार्य कर दिया गया है। मदरसों में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार इस सिलसिले में एक प्रस्ताव पेश पास किया है। प्रदेश के अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री ने कहा है कि राज्य और केंद्र की तरफ से मदरसों में शिक्षकों की भर्ती में टेट प्रमाण पत्र को अनिवार्य बनवाया जाएगा। यानी आपका सी टेट या फिर राज्य टेट क्लियर है तो आप मदरसों में अध्यापक बन सकते हैं। पहले इसमें आपको मौका नहीं मिलता था, तो तकरीबन तीस हज़ार पदों पर यह भर्ती है। उन्होंने कहा कि सरकार मदरसों में छात्र छात्राओं को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने के लिए एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम लागू किया गया है, क्योंकि यह वैज्ञानिक आधार पर तैयार किया गया कोर्स है, इसलिए इसे बेहतर ढंग से पढ़ाने का प्रशिक्षण प्रशिक्षित अध्यापकों की आवश्यकता है। तो दोस्तों, इसके लिए सरकार की तरफ से टेट और सी टेट क्लियर अभ्यर्थियों को मौका दिया जाएगा। इसके लिए आपको क्या कुछ करना होगा वो भी बताएंगे। तो ऐसे में जिन अभ्यर्थियों का टेट या सी टेट क्लियर होगा वो अभ्यर्थी इस Vacancy के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। राज्य सरकार और केंद्र सरकार की तरफ से ये भर्ती जो है संचालित की जा रही है। इसके लिए आपके पास टेट और सी टेट क्लियर है और अगर आपका b.ed या बीएसटीसी किया हुआ है तो आप आवेदन कर सकते हैं। मदरसों में करीबन तीस हज़ार पदों पर यह भर्ती होगी। तो दोस्तों, इस Vacancy के लिए आप आवेदन कर सकेंगे। इसमें आपको जो है बात करें कौन-कौन से सब्जेक्ट मिलेंगे तो आपको साइंस, मैथ, इसके साथ ही हिंदी एवं पीआरटी के पद भी आपको मिलेंगे। और इसके साथ ही दोस्तों आपको जो है सरकार की तरफ से अन्य कई सारे पद इस पर मिलते हैं। इसके साथ ही केंद्रीय विद्यालय में नई भर्ती आ चुकी है जिसमें b.ed वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। केंद्रीय विद्यालय संगठन भर्ती 2024 शिक्षक और गैर शिक्षक पदों के लिए अधिसूचना जारी। जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी के पद मिल रहे हैं दोस्तों। पीजीटी की अगर बात करें तो इसमें आपको भौतिकी, रसायन विज्ञान, गणित, जीव विज्ञान, कंप्यूटर विज्ञान, अर्थशास्त्र, भूगोल, इतिहास, अंग्रेजी और हिंदी के पद आपको मिल रहे हैं। अगर टीजीटी की बात करें तो इसमें आपको सामाजिक विज्ञान, संस्कृत, हिंदी, गणित, अंग्रेजी और विज्ञान के पद हैं। पीआरटी में आपको संगीत का पद मिल रहा है और मिश्रित कंप्यूटर प्रशिक्षण के पद भी इसमें आपको मिल रहे हैं। पीजीटी के लिए अगर योग्यता की बात करें तो स्नातकोत्तर शिक्षक अंग्रेजी, हिंदी, गणित, भौतिकी, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान के लिए आवश्यक उम्मीदवारों के पास बीई या बीटेक होना चाहिए। कंप्यूटर साइंस के लिए आपके पास बीटेक होना जरूरी है। वहीं अगर बात करें दोस्तों पीजीटी के लिए तो संबंधित विषय में एनसीईआरटी के रीजनल कॉलेज ऑफ एजुकेशन से दो साल का integrated post graduate MSc course या किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातकोत्तर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। अगर बात करें पीजीटी स्नातकोत्तर शिक्षा विज्ञान, सामाजिक विज्ञान संस्कृत की, तो आवश्यक कुल मिलाकर कम से कम 50 प्रतिशत अंकों के साथ संबंधित विषय में आपका बीएड का कोर्स होना चाहिए। पीआरटी के लिए आपके पास दोस्तों जो है यहाँ पर बीएसटीसी या डीएड का कोर्स होना चाहिए, तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं और इसके लिए आपके ऑनलाइन आवेदन जो है भर्ती के लिए शुरू हो चुके हैं। इसके साथ ही तैंतीस हज़ार पदों पर नई भर्ती शुरू सीएम ने कर दिया है बड़ा ऐलान। जी हाँ दोस्तों, आज सरकार की तरफ से ऐलान किया गया जिसके तहत तैंतीस हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती पूरी करवाई जाएगी और ये जो तैंतीस हज़ार पदों पे आपको भर्ती मिल रही है वो सरकार की तरफ से छत्तीसगढ़ राज्य में मिल रही है। दोस्तों छत्तीसगढ़ सरकार की तरफ से नई भर्ती निकाली जाएगी जिसमें तैंतीस हज़ार से ज़्यादा पद होंगे। इसके साथ ही शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में नया बदलाव, नई नियमावली जारी कर दी गई है। उत्तर प्रदेश में अध्यापकों और अनुदेशकों की भर्ती प्रक्रिया में लिखित परीक्षा के आधार पर इंटरव्यू के लिए आमंत्रित अभ्यर्थियों को न्यूनतम चालीस प्रतिशत अंक दिया जाना अनिवार्य कर दिया गया है। वहीं साक्षात्कार में अधिकतम नब्बे प्रतिशत अंक दिए जा सकेंगे। शिक्षकों की भर्ती के लिए गठित उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली में इसका उल्लेख किया गया है। सरकार ने प्रदेश में योग्य एवं सक्षम अध्यापकों प्रशिक्षकों का निष्पक्ष और पारदर्शी चयन सुनिश्चित करने के लिए आयोग का गठन किया है। इसी क्रम में नियमावली से संबंधित अधिसूचना जारी की गई है। इसमें परीक्षा प्रणाली से संबंधित नियमों का जिक्र किया गया है। यह आयोग प्रदेश में बेसिक, माध्यमिक और उच्च शिक्षा से लेकर व्यावसायिक शिक्षा के अनुदेशकों तथा सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक कॉलेज के शिक्षकों की भर्ती के लिए परीक्षा आयोजित करेगा। परीक्षा से संबंधित नियमावली में कहा गया है कि योग्य एवं सक्षम शिक्षकों की भर्ती के लिए लिखित परीक्षा के आधार पर साक्षात्कार हेतु आमंत्रित अभ्यर्थियों को साक्षात्कार के लिए विहित अंकों में से न्यूनतम 40 प्रतिशत अंक दिया जाना अनिवार्य होगा तथा यथासंभव 90 प्रतिशत तक अधिकतम अंक दिए जा सकते हैं।
लिखित परीक्षा में पास अभ्यर्थियों में से एक दिन में एक बोर्ड में साक्षात्कार के लिए अभ्यर्थियों की संख्या एवं प्रतिदिन संचालित होने वाले बोर्ड की संख्या परीक्षा समिति द्वारा आवश्यकता अनुसार तय की जाएगी। इसके अलावा लिखित परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों में से साक्षात्कार के लिए बुलाए जाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या रिक्तियों की संख्या के तीन से पाँच गुना तक होगी। अंतिम कट ऑफ प्राप्त करने वाले समस्त अभ्यर्थियों को साक्षात्कार के लिए आमंत्रित किया जाएगा। परीक्षा और इंटरव्यू के आधार पर बनेगी मेरिट लिस्ट। अध्यापक अथवा अनुदेशक के जिन पदों पर साक्षात्कार लिया जाना आवश्यक है, उसमें आयोग लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार में प्राप्त अंकों को जोड़कर मेरिट लिस्ट जारी करेगी। वहीं जहां केवल लिखित परीक्षा होनी है, उसमें आयोग मात्र लिखित परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर मेरिट लिस्ट का पैनल तैयार करेगा। यदि एक से अधिक अभ्यर्थियों की मेरिट समान हो तो ऐसी स्थिति में सर्वप्रथम लिखित परीक्षा के अंक देखे जाएंगे तथा लिखित परीक्षा के भी अंक समान होने पर साक्षात्कार में प्राप्त अंकों को देखा जाएगा। दोनों के भी अंक समान होने पर अनिवार्य अर्हता का अधिकतम प्रतिशत नेट पीएचडी को देखा जाएगा एवं सभी समान होने पर अंत में स्नातकोत्तर के प्राप्तांक देखे जाएंगे। यदि लिखित परीक्षा साक्षात्कार साक्षात्कार तथा अनिवार्य अर्हता के प्रतिशत अंक समान है तो उस अभ्यर्थी का नाम जो अधिक आयु का हो उसे प्राथमिकता दी जाएगी। आयोग द्वारा चयनित अभ्यर्थी यदि त्रुटिपूर्ण अधिक चयन या सेवा काल में मृत किसी कर्मचारी के आश्रित की नियुक्ति या उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के किसी आदेश अथवा पद समाप्ति के कारण आवंटित संस्था से में पद ग्रहण नहीं कर सका तो ऐसे अभ्यर्थी के समायोजन के लिए अलग अलग प्रक्रिया अपनाई जाएगी। तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश में ये नई Vacancy निकाली जा रही है जिसमें नए आवेदन लागू किए जाएंगे। तो देश के अलग अलग राज्यों में नए नियम लागू किए जा रहे हैं। आप कौन से राज्य से Teacher एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कमेंट करके बताइएगा। इस वीडियो को आप लाइक और शेयर कर दें। किसी भी राज्य में शिक्षक Vacancy आती है उसकी जानकारी हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं, तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पल पल के अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंचाते रहेंगे। तो आप सभी का इस वीडियो को देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। अपडेट आपको मिलती रहेगी।